हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Tuk Tuk electricals. आज हम जानेंगे कि जो हमारा three pin टॉप प्लग होता है, ये इसके पिन जो रहती हैं ये पीतल की क्यों बनी रहती हैं, और पीतल की बने के साथ ये अर्थिंग वाला जो पिन रहता है ये लंबा और मोटा क्यों होता है, और साथ में ही इसमें ये कट क्यों होते हैं। इन सब की जानकारी आज जानेंगे कि ऐसे क्यों रहता है। सबसे पहले जान लेते हैं कि पीतल धातु के गुण क्या होते हैं। पीतल तो सबसे पहले ये है कि इसमें जंग नहीं लगता, जिससे अगर हमारा three pin टॉप ज़्यादा दिन तक रखा रहेगा तो जंग नहीं लगेगा। जंग नहीं लगेगा तो हमारा सुरक्षित पड़ा रहेगा। उसके बाद यह एक नरम धातु है जिससे घर्षण कम होता है। घर्षण ना होने के कारण इसमें स्पार्किंग भी नहीं होती है। ये एक मुलायम धातु है। मुलायम धातु होने के कारण इसमें फ्रिक्शन या घर्षण नहीं होता है, जिसकी वजह से इसमें स्पार्किंग नहीं होती है। जैसे कनेक्ट होने पे और डिस्कनेक्ट होने पे स्पार्किंग नहीं होगी। पीतल की खासियत ये है, इसलिए पीतल का प्लग अच्छा रहता है और यह गुड कंडक्टर भी है। कॉपर का लगभग 40 से 50 परसेंट गुड कंडक्टर है ये। और सबसे बड़ी बात कि ये बहुत ही अच्छा चालक भी है, जैसा कि मैंने बताया ही है आपको। अब जानते हैं कि इसमें कट क्यों लगे रहते हैं। ये जो कट लगे रहते हैं, ये कट क्यों रहते हैं दोस्तों? ये कट इसलिए रहते हैं कि जब हम प्लग को लगा देते हैं सॉकेट में, तो अगर इसमें ज़्यादा लोड रहेगा, लोड होने के कारण ये हीट भी होगा। जब हीट होगा तो ये फैलेगा। हीट होने के बाद अगर फैलेगा तो ये सॉकेट में फंस सकता है। आपने सुना ही होगा, कोई भी धातु हो तो हीट होने के बाद वो फैलती है। तो जो ये कट रहता है, जो इसका फैलाव रहेगा वो कट के अंदर हो जाएगा, जिससे यहाँ पे इसकी मोटाई नहीं बढ़ेगी। यहाँ पे इसकी ये जो गैपिंग है, यहाँ पे मोटाई बढ़ जाएगी और ये फंसेगा नहीं। ये इसका फिज़िकल लॉजिक है। इसी की वजह से इसमें हर प्लग में कट रहता है, चाहे वह पीतल का प्लग हो, स्टील का हो या किसी का हो। अब जानते हैं कि अर्थिंग का ये पिन मोटा और लंबा क्यों होता है। सपोज करिए इससे हमारा कोई इंस्ट्रूमेंट चल रहा है, मान लीजिए कोई प्रेस चल रही है, प्रेस में क्या हुआ, बाय द वे, जो फेस का फेस का ये अंदर से वायर गया है वो हमारी बॉडी से टच हो गया, यानी प्रेस की बॉडी से टच हो गया। जब प्रेस की बॉडी से टच हो जाएगा तो जैसे ही ये प्लग लगेगा तो हमें पूरी बॉडी में उसके करंट आ जाएगा, जो भी उसको यूज़ करेगा उसको शॉक लग जाएगा या झटका लग जाएगा। अब क्या होता है, मान लीजिए बॉडी से टच हो गया और इसमें अर्थिंग लगी है, हमारे सॉकेट में अर्थिंग प्रॉपर है, और ये अर्थिंग का जो पिन रहती है ये आपको पता ही है कि किसी भी इंस्ट्रूमेंट में आके उसके बॉडी से टच हो जाती है। अब क्या होगा, जैसे ही ये प्लग हम लगाएंगे तो फेज़ अंदर घुसने से पहले या अंदर जाने से पहले, ये दोनों पिन अंदर जाने से पहले सॉकेट में पहले ये जाएगा। लंबाई का कारण पहले बता रहा हूँ, पहले ये जाएगा। जब ये जाएगा तो इस प्लग से जो भी आपका इंस्ट्रूमेंट चल रहा है वो इंस्ट्रूमेंट क्या होगा, मान लीजिए जो भी इंस्ट्रूमेंट चल रहा है ये पहले घुस जाएगा तो वो इंस्ट्रूमेंट अर्थ हो जाएगा। अब अर्थ हो जाएगा, मान लीजिए उसमें फेस टच है बॉडी से, जैसे ही इस प्लग को लगाएंगे, अगर एमसीबी प्रोटेक्शन है तो एमसीबी ट्रिप हो जाएगी, क्योंकि फेस और अर्थ टच हो जाएंगे, आपस में मिल जाएंगे। और अगर थोड़ा बहुत लीकेज रहेगा तो वह अर्थिंग के थ्रू अर्थ में चला जाएगा, जिससे आपको करंट नहीं लगेगा, उस बॉडी में करंट नहीं आएगा अगर लीकेज है। अगर पूरा ही टच है तो एमसीबी अगर लगी है तो ट्रिप हो जाएगी, या कोई भी फ्यूज़ लगा है तो फ्यूज़ उड़ जाएगा, जिससे आपकी सेफ्टी बनी रहेगी। अब जानते हैं ये मोटा क्यों रहता है। मोटा इसलिए रहता है कि मान लीजिए इस ये पतले दो इसलिए रहते हैं, ये लोड के हिसाब से बनाए जाते हैं, और जब अर्थिंग में करंट बहेगा तो शॉर्ट सर्किट होगा, जब शॉर्ट सर्किट होगा तो ज़्यादा करंट बहेगा, ज़्यादा करंट बहेगा, इसकी वजह से ये मोटा लगाया जाता है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें क्यों ये अर्थिंग का पिन मोटा और लंबा होता है और इसमें कट रहते हैं तीनों में। कट तो रहते हैं, हीटअप होने के कारण ये फैलेगा, फैलने के कारण उसमें फंस सकता है, जिससे आपका सॉकेट निकलेगा नहीं। और ये अगर कट रहेंगे तो इधर की तरफ फैल जाएगा, जिससे आसानी से निकल जाएगा। बाकी पीतल के गुण मैंने आपको बता ही दिए हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करें।